नमस्कार भारत के पहले डिजिटल मोबाइल न्यूस चानल मेटो टेवी में आपका स्वागत है मैं हूँ अनामेका वुलिटेन के शुरुवात करते हैं हेडलाइन से भारी बारिश से महराश्ट्र में तबाही मुंबाई गोवा हाईवे पर धाहपुल दो बसे और टीन गाणिया वही 22 लापता रस्क्यू में हो रही परिश्वानी सेना ने भेजा चेतक हेलिकॉप्चर राहत और बचापकार दे जारी कॉंग्रेस और सरकार के बीच बनी बाद राजुसभा में पेश होगा एक टैक्स वाला जी एस्टी बिल तेंदुलकर का भी समर्थन कहा एक देश एक टैक्स से देश को होगा पाइदा बारनसी में रोडशो के दरान सोनिया गांधी की बिगडी तबियार दिल्ली लोटी आर्मी हॉस्पिटल में भरती रात भाय साथ रहे राहुल प्र्यांका गांधी पश्चिम बंगाल का नाम बदलेगी मम्ता सरकार अंग्रेजी में बंगाल बंगाली में पॉंगो या बंगला करने का है प्रस्ताव सरकार के मंद्री पार्थ चैटर जी ने दी जानकारी और रियो अलंपिक के शुरू होने से पहले भारत को लगाता जटके मिल्का सिंग का रिकार्ड तोरने वालेद हर्म भीर और दोप टेस्ट में फेर रियो जाना मुश्किल लंबी मशक्कत के बाद सरकार ने बुदवार को रादुसभा में जीस्टी विधहक वेश करने की तैयारी पूरी कर ली है राजुसभा में मुख्य विपक्षी दल कॉंग्रिस जीस्टी विधहक पर हुने वाली चर्चा में कुछ मुद्दो पर आपत्ती के साथ समर्थन देगी सरकार के साथ बनी सहमती के बाद इस विधहक को कल ही देरशाम चर्चा के बाद पारित करा दिया जाएगा मंगलवार को विधहक में कैबिनिट की तरफ से किये गए संशोधनों की प्रती सांसदों को बाठती गई हाला कि कई सांसदों ने राजुसभा के उप सभापती से शिकायत की कि उन्हें विधहक की प्रती नहीं मिली है वित्तमंत्री अरुन जेटली ने कहा कि विधेक में किये गए संशोधनों की प्रती राज्य सभा सचीवाले को दो दिन पहले दे दी गई थी वही जीस्टी बिल के समर्थन में सचिन तेंदुलकर ने कहा एक देश एक टैक से देश को फाइदा होगा कौंकन में भारी बारिश की वज़ा से आई बार के चलते राइगड जिले में मुंबाई गोवा हाईवे पर एक पुल तूट गया इस हादसे में कुछ गाडियां बहने की वज़ा से 22 लोगों के वह जाने का अंदेशा है पुल तूटने के बाद NDRF राखत और बच्चाव के काम में जुटा है NDRF की प्रात्मिक तफसे हुए लोगों को सरक्षृत निकालने की है आपको बता दे कि ये पुल बिटिश काल में बना था दरसल इस जगहा पर आस पास दो पुल है जो पुल तूटा है उसका इस्थमाल गोः से मुंबई के ट्राफिक के लिए किया जाता है दूसरे पुल का इस्तमाल मुंबई से गोः जाने के लिए होता है हादा के बारे में सी-म देविंदरुफर नविस को जानकारी दे दी गई थी जिसके बाद से ही सीम पूरे हालात पर नजर बनाए हुए हैं हाईवे पर पुल वेहने के बाद NDRF राहत और बचाफ के काम में जुटा है यूपी में कॉंग्रेस को मुकाबले में खड़ा करने की रणनीती के तहट मंगलवार को सोनिया गांधी ने पीएम नरेंद्र मोदी के गड़ वार नसी में जबरदस रोट शो किया हाला की तबियत खराब हो जाने की वज़ा से वे इसे पूरा नहीं कर सकी बाबत पूर एइपोर्ट पर उनका शुरुवाती इलाज हुआ इसके बाद देरात करीब साड़े ग्यारा बजे उन्हें चाटट विमान से दिल्ली लाया गया जहां प्रियांका गांधी और वरिश नेता गुलाम नभी आजाद पहले से मौजू थे वारनसी में सोनिया गांधी को 8 किलोमीटर के रोड शो में लोगों का भरपूर समर्थन मिला सडकों पर उम्रे हुजूम के बीच सोनिया का काफिला जिधर से गुजरा उधर लोग पत्रियां पर फूल माला लेकर पलक पावडे विचाए मिले पश्चिम बंगाल राज्वे का नाम जल्द ही बदल सकता है राज्वे काबिनिट ने सोनवार को इसके लिए सहमती दे दी है प्रदेश की सीय ममता बैनर जी वेस्ट बंगाल नाम से वेस्ट को हटाना चाहती है इसलिए नया नाम अंग्रेजी में बंगाल और बंगाली में बंगला या बंग रखा जा सकता है प्रदेश सरकार के मंतरी पार्थ चाटर जी ने बताया कि जल्द ही विधान सभा का विशेश सत्र बुलाकर इस विश्चिय पार चर्चा की जाएगी तब तक अंग्रेजी नाम को बरकरा रखा जाएगा उन्होंने बताया कि प्रदेश का नाम बदलने के पीछे अंग्रेजी की वर्ण माला की वज़ा है और ये नई मांग नहीं है आपको बता दे कि साल 2011 में वेस्ट बंगाल का नाम बदल कर पश्चिम बंग करने पर राई शुमारी का रवाई की गई इसके लिए प्रदेश में सर्वदलिय बैठक भी बुलाई गई थी गुरियमंत्री राजनाच सिंग सार्ख से देशों के गुरियमंत्रियों के सम्मेलन में हिस्सा लेने के लिए आज पाकिस्तान रवाना हो रहे हैं राजुनाद सिंग सार्ख के मंद से पाकिस्तान की जमीन से भारत में होने वाली आतंकी गतिवीधियों का मुद्द उठाएंगे इस मुद्दे पार भारत को बंगलादेश का साथ मिलने की उमीद है सरकार पहले ही साफ कर चुकी है कि दोनों देशों के बीच कोई दिपक्षिया वारता नहीं होगी ग्रहमंत्राले के सूत्रों ने बताया कि पाक आतंकी संगठन लशकरे तैबा के सरगना हाफिस सईद के बहिशकार को भारत के साथ पाकिस्तान सरकार भी गंभीरता से नहीं ले रही है सउदी अरब में अपनी नौकरियों से हाथ धो चुके हजारों भारतियों के हालात का ज्वाइजा लेने विदेश राजमंत्री वीके सिंग जिद्धा पहुचे वहाँ वैस्वदेश वापसी के इच्छुक भारतियों के लिए अप्चारिकताएं पूरी करेंगे इससे पहले विदेश राजमंत्री एमजे अकबर ने सउदी अरब के राजदूद सउद बिन मुहम्मद अलसाती से मुलाकात कर भारतियों की स्थिती पर चर्चा की अकबर ने मंगलवार को ट्विट कर ये जो अनकारी दी उन्होंने कहा सउदी सरकार की ओर से भारतिय कामगारों और अन्यमुद्दों को सुलजाने का भरोसा दिया गया है आपको बता दे कि खाडी में अर्थ व्यवस्था के चर्म राने से सउदी अरब में हजारों भारतियों की नौकरी चली गई है आर्थिक तंगी के कारण भोजन खरीदने में असमर्थ लोगों को भारतिय मिश्वन ने भोजन उपलप्त करवाया बुलन शहर कांड की संसनी अभी थमी नहीं की बरेली में भी दिली हाईवे किनारे एक नीजी स्कूल की सिक्षिका से तीन दरिंदो के अगवाकर गैंग रेप करने का मामला सामने आया है जब सिक्षिका स्कूल जाने के लिए घर से निकली थी तब ही बीच रास्ते से वैन सवार्तीन युवकों ने उसका अफरन कर परसाखेडा इंडस्ट्रियल एरिया के आगे खेट के पास ले गए और वहाँ वैन में ही गैंग रेप की वारदात को अंजाम दिया इस जोनान आरोपी ओने फोटो भी कीच लिये डरी सहे मीसिक्षिका घर पहुँची और परीजनों को जानकारी दी जिसके बाद परीजनों ने इसकी शिकायत सीबी गांज उताने की जिस पर पुलिस ने कार विशाल यादव की सजा बढ़ाने और पेरोल नहीं दिये जाने की मांग की है सरकार ने शपत पत्र के साथ यूपी सरकार से बदायू में चल रहे एक मुकदमे में पेशी को लेकर विकास यादव और विशाल यादव बार बार यूपी जाते थे ऐसी सूचना थी कि ये वहाँ पेश होने के नाम पर मौज उड़ाते हैं संसत परिसर की वीडियो ग्राफी मामले में गठित लोक सभा की जान समीती ने आप संसत भगवंत मान को संसत की सुरक्षा सारवजने करने का दोशी पाया है लेकिन उनके खिलाफ कारवाई के सवाल पर सदश से बड़ गए हैं समीती में शामिल टी-एंजी और कॉंगरिस की सदश से मान को इसी सत्र तक के लिए निलंबित करने के पक्ष में है जबकि भाजपा के सदसे उन्हें कम से कम तीन सत्र के लिए सदन से बाहार करवाना चाते हैं कहा जा रहा है कि समीती ने अपनी रिपोर्ट में कारवाई पर आम राय ना बनने के कारण किसी तरहा की सजा का जिक्र नहीं किया है DTC बसों के बेड़े में और बसे जोड़ने में केजरिवाल सरकार भले ही नाकाम रही हो लेकिन अब सरकार फीडर बसों की नई योजना लेकर आने वाली है ट्रांसपोर्ट डिपार्टमेंट DTC के जरिये फीडर बस चलाने की तयारी कर रहा है दलील ये है कि ये बसे उन इलाकों तक लोगों को सफर की सुविधा मुहिया कराएगी जहां अभी DTC बसे नहीं पहुँच पाती है दली सरकार ऐसी हजार बसे लाने की तयारी कर रही है ये बसे मौझूदा लोग फ्लोर बसों से चोटी होंगी और भीर भरे और संकरे रूट पर चलाई जा सकेंगी दली सरकार के परिवहन मंतरी सतेंद्र जैन ने इस योजना की पुष्टी की है उन्होंने कहा है कि सामने प्रक्रिया में करीब आठ महीने लगते हैं लेकिन नई फीडर बसों की सुवीधा दली वालों को जल्द से जल्द मिल सके इस बात को ध्यान में रखकर फीडर बसों को खरीदने और उन्हें सड़क पर उतारने की योजना पर तेजी से काम किया जा रहा है हिमाचल प्रदेश हाई कोट ने बीसे सी आई और ध्यक्ष अनुराग ठाकुर और हिमाचल प्रदेश क्रिकेट असोसियेशन के खिलाव दर्च प्रात्मिकी को खारच कर दिया है ये प्रात्मिकी 8 अपरिल 2014 को धर्मशाला में क्रिकेट स्टेडियम बनाने के लिए शिक्षा विभाग की जमीन पर अतिक्रमण करने के आरोप में दर्च की गई है नैदिश राजिव शर्मा ने धर्मशाला कोट में आरोपियों के खिलाफ लगाए गए चार्ज और लंबित अपराद हिक मामले को भी खारिच कर दिया है नैदिश राजिव शर्मा ने एच पी सी ए और अनुराख ठाकुर की ओर से दायर याश्री का को स्विकार करते हुए कहा कि प्रात्मी की और चालान में कही भी ये प्रतीत नहीं होता कि कोई अपराद भारतिय डंड सहिता की अधारा के तहत किया गया है हिमाचल सरकार ने लाखो करमचारियों को जटका देते हुए जीपीएफ पर ब्याजदर घटा दी है इसे आठ दशवलव आठ प्रतिश्वत से घटा कर आठ दशवलव एक प्रतिश्वत कर दिया है राजसरकार के वित्व विभाग ने इसके आदेश जारी कर दिये है ये फैसला एक अपरिल 2016 से 30 स्टमबर 2016 तक लागू होगा केंद सरकार की ओर से इस वित्व वर्ष की पहली जमाही के लिए जीपीएफ की ब्याज दर को घटाने के बाद ही हिमाचल सरकार ने ये फैसला किया है नेपाल की नए प्रधान मंतरी का चनाव आज होने जा रहा है इस चनाव में माउवादी सुप्रीमो प्रचंड का भारी बहुमत से जीटना ते है मंगलवार को हुए नामंकन दाखिल में सिर्फ प्रचंद ने ही उमिदवारी पेश की है लेकिन पीएम पद हासिल करने के लिए प्रचंद को संसद में बुधवार को होने जा रहे मद्दान प्रक्रिया में अपना बहुमत साबित करना होगा 84 सीटों के साथ नेपाल के संसद में तीसरे नंबर की पार्टी माववादी के अध्यक्ष प्रचंद को सबसे बड़ी पार्टी नेपाल कॉंग्रेस के 2007 संसदों का समर्थन हासल है इसके अलावा मधेशी दलों के 56 राजतंतर समर्थक राश्ट्रिय प्रजातंतर पार्टी के 35 सहित करीब 400 संसदों का समर्थन मिलना तै है केपी ओली की सरकार में मुख्य साज़दार रहे माववादी ने हाल ही में समर्थन वापिस लेकर अविश्वास प्रस्ताव पेश किया था रियो ओलम्पे के शुरू होने से पहले भारत को लगाता जटके लग रहे हैं एक के बाद एक भारती अथले तोपिंग के दंग का शिकार हो रहे हैं 200 मीटर दोड के धावग धर्मबीर सिंग नादा द्वारा लिये गाए डौप टेस्ट मे फेल हो गए हैं दोप टेस्ट में फेल होने के कारण धर्मबीर सिंग रियो के लिए उड़ा नहीं भर सके हाला कि नाड़ा ने अभी तक अधिकारिक तौर पर एतलेटिक्स फेडरेशन को इस बारे में सूचत नहीं किया है लेकिन वैं मान रहे हैं कि ये डोपिंग है रियो जाने वाले धर्मबीर एकलोते पुरुष धावक है धर्मबीर हर्याना के रो तक से आते हैं इस साल जुलाई में बंगलिरू में हुए इंडियन ग्रामप्री एतलेटिक्स इवेंट में धर्मबीर ने बीस दशवलव पांच शुन्य सेकंड के ओलमपिक मार्क को बीस दशवलव चार पांच सेकंड में पूरा कर लिया था 2015 में 21 वे एश्यन चांपिन्शिप के दौरान धर्मबीर ने 22 दशवलव 6-6 सेकंड की टाइमिंग के साथ मशूर धावक मिलखा सिंख का रिकॉर्ड तोड़ा था जमेका टेस्ट के चौथे दिन ही भारत को बड़ी जीत की सुगंध मिल गई थी लेकिन बारिश ने टीम इंडिया का काम बिगार दिया चौथे दिन बारिश ने लगभग देड़ घंटे का खेल बादित कर दिया लेकिन लंच से पहले 16 ओवर के अंदर ही ताबड तोड चौर विकेट जटक लिये थे और भारत अब जीत से 6 विकेट दूर रह गया था लेकिन बारिश ने आगे का खेल होने नहीं दिया बारिश के कारण खेल काफी देरी से शुरू हुआ लेकिन लंच तक वेस्ट इंडीज ने महज 48 रन पर अपने चार विकेट कवा दिये थे लेकिन इसके बाद का खेल नहीं हो सका जिसे दो सत्र पूरे बिकार चले गए वेस्ट इंडीज को पारी की हार तालने के लिए अभी 256 रन और बनाने होंगे इससे पहले टीम इंडिया ने अपनी पहली पारी 9 विकेट पर 500 रन पर उस समाय घोशित कर दी पहली पारी के अधार पर मेजबान टीम 304 रन से पिछड़ी हुई है खबरों के सफर में फिलहाल उतना है देश दुनिया की पलपल की खबरों के लिए बने रहिए मेट्टो टीवी के साथ नमस्कार